गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। देखिए स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम चंद्रगुप्त मौर्य की उपलब्धियों और उसके साम्राज्य विस्तार के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा, यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करें ताकि इतिहास से संबंधित जानकारी आपको प्राप्त हो सके। और जो भी जानकारी हम लोग आपको पहुंचा रहे हैं वो सारी परीक्षा से संबंधित हैं। पहले वाले वीडियोज़ में हमने चंद्रगुप्त मौर्य की उत्पत्ति से संबंधित विविध मतों के बारे में, चंद्रगुप्त मौर्य के प्रारंभिक जीवन के बारे में, मगध महाजनपद के बारे में, इन सब के बारे में पढ़ा है। तो ये तो आप सभी को पता है ही कि चंद्रगुप्त मौर्य है, वह मौर्य साम्राज्य का संस्थापक था और नंद वंश के अंतिम शासक घनानंद को मारकर ये शासक बनता है और मगध साम्राज्य का विस्तार करता है। तो देखिएगा, चाणक्य ने जिस कार्य के लिए चंद्रगुप्त को तैयार किया था उसके दो मुख्य उद्देश्य थे। वे उद्देश्य क्या क्या थे? यूनानियों के विदेशी शासन से देश को मुक्त कराना और नंदों के घृणित एवं अत्याचारपूर्ण शासन की समाप्ति करना। यद्यपि इतिहासकारों में इस विषय में मतभेद है कि चंद्रगुप्त तथा चाणक्य ने सर्वप्रथम पश्चिमोत्तर भारत में यूनानियों से युद्ध किया अथवा मगध के नंदों का विनाश किया, तथापि यूनानी, रोमन एवं बौद्ध साक्ष्यों से जो संकेत मिलते हैं उनसे यही सिद्ध होता है कि चंद्रगुप्त ने पहले पंजाब तथा सिंध को ही विदेशियों की दासता से मुक्त किया था। कौटिल्य ने अपने अर्थशास्त्र में विदेशी शासन की निंदा की है तथा उसे देश और धर्म के लिए अभिशाप कहा है। चंद्रगुप्त ने बड़ी बुद्धिमानी से उपलब्ध साधनों का उपयोग किया तथा विदेशियों के विरुद्ध राष्ट्रीय युद्ध छेड़ दिया। उसने इस कार्य के लिए एक विशाल सेना का संगठन किया था। तो चंद्रगुप्त मौर्य की सेना के सैनिक अर्थशास्त्र के अनुसार निम्नलिखित वर्गों से लिए गए थे। देखिए अर्थशास्त्र क्या बताता है कि चंद्रगुप्त मौर्य के कौन-कौन से सेना में कौन-कौन से वर्ग थे। चोर अथवा प्रतिरोधक, मल्लेच्छ, चोरगण, आटविक, शास्त्रोपजीवी श्रेणी, ये लोग थे, ये चंद्रगुप्त मौर्य की सेना में थे। ऐसा कौन सा शास्त्र बताता है? अर्थशास्त्र। जस्टिन चंद्रगुप्त की सेना को डाकुओं का गिरोह है कहता है। मेक्रिन्डल के अनुसार इससे तात्पर्य पंजाब के गणजातीय लोगों से है जिन्होंने सिकंदर के आक्रमण का प्रबल प्रतिरोध किया था। मुद्राराक्षस तथा परिशिष्टपर्वन् से पता चलता है कि चंद्रगुप्त को पर्वतक नामक एक हिमालय क्षेत्र के शासक से सहायता प्राप्त हुई थी।
कुछ विद्वानों ने इस शासक की पहचान पोरस से की है, किंतु इसके पीछे कोई ठोस आधार नहीं है। इलाहाबाद विश्वविद्यालय के डॉक्टर ओम प्रकाश ने पर्वतक की पहचान अभिसार के शासक के साथ किए जाने के पक्ष में अपना मत प्रकट किया है। यह चंद्रगुप्त का सौभाग्य था कि पंजाब तथा सिंध की राजनीतिक परिस्थितियाँ उसके पूर्णतया अनुकूल थी। सिकंदर के प्रस्थान के साथ ही इन प्रदेशों में विद्रोह उठ खड़े हुए तथा अनेक यूनानी क्षत्रप मौत के घाट उतार दिए गए। उनमें आपस में ही विद्वेष एवं घृणा की भावना बढ़ी। तो 325 ईसा पूर्व के लगभग ऊपरी सिंधु घाटी के प्रमुख यूनानी क्षत्रप फिलिप द्वितीय की हत्या कर दी गई। 323 ईसा पूर्व में सिकंदर द्वारा प्रस्ताव द्वारा स्थापित प्रशासन का ढांचा ढहने लगा। इन प्रदेशों में घोर अराजकता एवं अव्यवस्था फैल गई, जिसने चंद्रगुप्त का कार्य सुगम कर दिया था। इन प्रदेशों में चंद्रगुप्त की सफलता का संकेत इतिहासकार जस्टिन के विवरण से ज्ञात होता है कि सिकंदर के क्षत्रपों के निष्कासन अथवा विनाश के पीछे चंद्रगुप्त का ही मुख्य हाथ था। ऐसा प्रतीत होता है कि फिलिप द्वितीय तथा सिकंदर की मृत्यु के बीच के दो वर्षों, अर्थात 325 से 323 ईसा पूर्व के काल में चंद्रगुप्त ने अपने उद्देश्य की पूर्ति हेतु व्यापक योजनाएँ तैयार कर ली थी। अब उसकी तैयारी पूरी हो चुकी थी। उसने सर्वप्रथम एक सेना एकत्र कर अपने को राजा बनाया तथा फिर सिकंदर के क्षत्रपों के विरुद्ध राष्ट्रीय युद्ध छेड़ दिया। 317 ईसा पूर्व में पश्चिमी पंजाब का अंतिम यूनानी सेनानायक यूडेमस भारत छोड़ने के लिए बाध्य हुआ। इस स्थिति तक संपूर्ण सिंध तथा पंजाब के प्रदेशों पर चंद्रगुप्त का अधिकार हो चुका था। वस्तुतः ये उसकी सुनियोजित योजना का फल था। जस्टिन के आधार पर यह कहा जा सकता है कि चंद्रगुप्त मौर्य तथा मेसीडोनियन क्षत्रपों के बीच भीषण युद्ध हुआ होगा तथा चंद्रगुप्त ने सिकंदर द्वारा भारत में छोड़ी गई सेना को पूर्णतया उखाड़ फेंका होगा। अतः यूडेमस ने यह बुद्धिमानी की कि चंद्रगुप्त मौर्य को बिना चुनौती दिए ही 317 ईसा पूर्व में शांतिपूर्वक भारत छोड़ दिया। अब चंद्रगुप्त मौर्य सिंध तथा पंजाब का एक छत्र शासक था। ठीक है, अब देखिएगा चंद्रगुप्त मौर्य ने नंदों का उन्मूलन कैसे किया। तो नंदों का उन्मूलन सिंध तथा पंजाब में अपनी स्थिति मजबूत कर लेने के बाद चंद्रगुप्त तथा चाणक्य मगध साम्राज्य की ओर अग्रसर हुए। मगध में इस समय घनानंद का शासन था।
अपने असीम सैनिक साधनों तथा संपत्ति के बावजूद भी वह जनता में लोकप्रियता अर्जित कर सकने में असफल रहा और यही उसकी सबसे बड़ी दुर्दशा थी। उसने एक बार चाणक्य को भी अपमानित किया था, जिससे क्रुद्ध होकर उसने नंदों को समूल नष्ट कर देने की प्रतिज्ञा की थी। प्लूटार्क के विवरण से पता चलता है कि नंदों के विरुद्ध सहायता याचना के उद्देश्य से चंद्रगुप्त पंजाब में सिकंदर से मिला था। इतिहासकार हेमचंद्र राय चौधरी ने उसके इस कार्य की तुलना मध्ययुगीन भारत के राजपूत शासक राणा संग्राम से की है। इसने, जिसने इब्राहिम लोदी का तख्ता पलटने के लिए मुगल सम्राट बाबर को आमंत्रित किया था। परंतु चंद्रगुप्त अपने उद्देश्य में असफल रहा। चंद्रगुप्त के पास एक विशाल संगठित सेना थी, जिसका उपयोग उसने नंदों के विरुद्ध किया। नंदों एवं मौर्यों के बीच हुए युद्ध की जानकारी बौद्ध ग्रंथ मिलिंद पन्हों से मिलती है। नंदों के अंतिम राजा घनानंद को मारकर मगध पर चंद्रगुप्त ने अधिकार कर लिया था और मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी। सिकंदर की मृत्यु के बाद चंद्रगुप्त ने यूनानी अधिकारियों की हत्या कर पंजाब तथा सिंध पर अधिकार कर लिया। अब देखिएगा चंद्रगुप्त मौर्य का सेल्यूकस के विरुद्ध युद्ध। सिकंदर की मृत्यु के बाद उसके पूर्वी प्रदेशों का उत्तराधिकारी सेल्यूकस हुआ था। वह एंटीओकस का पुत्र था। बेबीलोन तथा बैक्ट्रिया को जीतकर उसने पर्याप्त शक्ति अर्जित कर ली। वह अपने सम्राट द्वारा जीते गए भारत के प्रदेशों को पुनः अपने अधिकार में लेने को उत्सुक था। इस उद्देश्य से 305 ईसा पूर्व के लगभग उसने भारत पर पुनः चढ़ाई की तथा सिंध तक आ पहुँचा, परंतु इस समय का भारत सिकंदरकालीन भारत से पूर्णतया भिन्न था। अतः सेल्यूकस को विभिन्न छोटे छोटे प्रदेशों के सरदारों के स्थान पर एक संगठित भारत के महान सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य से युद्ध करना था। यूनानी लेखक केवल इस युद्ध के परिणाम का ही उल्लेख करते हैं। अप्पिआनुस लिखता है कि सिंधु नदी पार करके सेल्यूकस ने चंद्रगुप्त से युद्ध किया। कालांतर में दोनों में संधि हो गई तथा एक वैवाहिक संबंध भी स्थापित हो गया था। स्ट्रेबो के अनुसार उस समय भारतीय सिंधु नदी के समीपवर्ती भाग में रहते थे। भारतीय वो सिंधु नदी के समीप रहते थे। यह भाग पहले पारसिकों के अधीन था। सिकंदर ने इसे जीतकर वहां अपना प्रांत स्थापित किया, किंतु सेल्यूकस ने इन्हें सांड्रोकोटस को वैवाहिक संबंध के फलस्वरूप दे दिया तथा बदले में 500 हाथी प्राप्त किए। इन विवरणों से पता चलता है कि सेल्यूकस युद्ध में पराजित हुआ, जिसके परिणामस्वरूप चंद्रगुप्त तथा सेल्यूकस के बीच एक संधि हुई, जिसकी शर्तें इस प्रकार से हैं। देखिएगा, सेल्यूकस ने चंद्रगुप्त को आरकोसिया, जो कांधार में, और पेरोपनिसडाई काबुल में के प्रांत तथा एरिया हेरा तथा डेड्रोसिया की क्षत्रपियों के कुछ भाग दिए। चंद्रगुप्त ने सेल्यूकस को 500 भारतीय हाथी उपहार में दिए। दोनों नरेशों के बीच एक वैवाहिक संबंध स्थापित हुआ। कुछ विद्वानों के अनुसार सेल्यूकस ने अपनी एक पुत्री का विवाह चंद्रगुप्त के साथ कर दिया, परंतु उपलब्ध प्रमाणों से इस प्रकार की कोई सूचना नहीं मिलती। सेल्यूकस ने मेगस्थनीज नामक अपना एक राजदूत चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा। वह बहुत दिनों तक पाटलिपुत्र में रहा तथा भारत पर उसने इंडिका नामक पुस्तक की रचना की थी। मेगस्थनीज किसके शासनकाल में भारत आया था? चंद्रगुप्त मौर्य के काल में, ठीक है। तो देखिएगा, हमने मेगस्थनीज के बारे में और इंडिका के बारे में पहले वीडियो बनाए, आप देखिएगा डिटेल से इनके बारे में। चंद्रगुप्त का साम्राज्य पारसिक साम्राज्य की सीमा को स्पर्श करने लगा तथा उसके अंतर्गत अफगानिस्तान का एक बड़ा भाग भी सम्मिलित था। चंद्रगुप्त ने गांधार पर आधिपत्य की पुष्टि वहां से प्राप्त हुए अशोक के लेख से भी हो जाती है, क्योंकि अशोक अथवा बिंदुसार ने इस भाग की विजय नहीं की थी। भारत ने सिकंदर के हाथों हुई अपनी पराजय का बदला ले लिया। इस समय से भारत तथा यूनान के बीच राजनीतिक संबंध प्रारंभ हुआ, जो बिंदुसार तथा अशोक के समय में भी बना रहा। अब देखिएगा चंद्रगुप्त मौर्य की पश्चिमी भारत की विजय। शक महाक्षत्रप रुद्रदामन के गिरनार अभिलेख जो 150 ईस्वी का है, से इस बात की सूचना मिलती है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने पश्चिमी भारत में सौराष्ट्र तक का प्रदेश जीतकर अपने प्रत्यक्ष शासन के अंतर्गत कर लिया था। इस अभिलेख से ज्ञात होता है कि इस प्रदेश में पुष्यगुप्त वैश्य चंद्रगुप्त मौर्य का राज्यपाल था, जिसको राष्ट्रीय कहा जाता था राज्यपाल को। उसने वहां सुदर्शन नामक झील का निर्माण करवाया था। सौराष्ट्र प्रांत के दक्षिण में सोपारा, जो महाराष्ट्र प्रांत के थाना जिले में स्थित है, नामक स्थान से चंद्रगुप्त के पुत्र अशोक का अभिलेख प्राप्त हुआ है, परंतु अशोक अपने अभिलेखों में इस प्रदेश को जीतने का दावा नहीं करता। अतः इसे ऐसा निष्कर्ष निकाला जा सकता है कि सौराष्ट्र के दक्षिण में सोपारा तक का प्रदेश भी चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा ही विजित किया गया था। अब देखिएगा चंद्रगुप्त मौर्य की दक्षिणी भारत की विजय। चंद्रगुप्त मौर्य की दक्षिण भारत की विजय के संबंध में अशोक के अभिलेखों तथा जैन एवं तमिल स्रोतों से कुछ जानकारी प्राप्त होती है। दक्षिण भारत में कर्नाटक तथा आंध्र प्रदेश के कई स्थानों से अशोक के लेख मिलते हैं, जैसे सिद्धपुर, ब्रह्मगिरी, जटिंग रामेश्वर पहाड़ी कर्नाटक राज्य के चित्तलदुर्ग जिले में स्थित है, कोविमठ, पालकी, गुंडू, मास्की तथा गुंटी।
जो आंध्र प्रदेश के कर्नूल ज़िले में स्थित है। अशोक स्वयं अपने अभिलेखों में अपने राज्य की दक्षिणी सीमा पर स्थित चोल, पांडे, सत्यपुत्र तथा केरलपुत्र जातियों का उल्लेख करता है। उसके तेरहवें शिलालेख से पता चलता है कि दक्षिण में उसने केवल कलिंग की ही विजय की थी। इस विजय के बाद उसने युद्ध कार्य पूर्णतया बंद कर दिया। ऐसी स्थिति में दक्षिण में उत्तरी कर्नाटक तक की विजय का श्रेय हमें या तो बिंदुसार को अथवा चंद्रगुप्त मौर्य को देना पड़ेगा। बिंदुसार की विजय अत्यंत संदिग्ध है और इतिहास उसे विजेता के रूप में स्मरण नहीं करता। अतः यही मानना तर्कसंगत लगता है कि चंद्रगुप्त ने ही इस प्रदेश की विजय की होगी। चंद्रगुप्त मौर्य की दक्षिण भारतीय विजय के विषय में जैन एवं तमिल स्रोतों से कुछ संकेत मिलते हैं। जैन परंपरा के अनुसार अपनी वृद्धावस्था में चंद्रगुप्त ने जैन साधु भद्रबाहु की शिष्यता ग्रहण की तथा दोनों श्रवण बेलगोला जो कर्नाटक राज्य में स्थित है, नामक स्थान पर आकर बस गए। यही चंद्रगिरी नामक पहाड़ी पर चंद्रगुप्त तपस्या किया करता था। यदि इस परंपरा पर विश्वास किया जाए तो ये कहा जा सकता है कि चंद्रगुप्त अपने जीवन के अंतिम दिनों में उसी स्थान पर तपस्या के लिए गया होगा जो उसके साम्राज्य में स्थित हो। ठीक है, इससे श्रवण बेलगोला तक उसका अधिकार प्रमाणित होता है। तमिल परंपरा से ज्ञात होता है कि मौर्यों ने एक विशाल सेना के साथ दक्षिण क्षेत्र मोहर के राजा पर आक्रमण किया तथा इस अभियान में कोसर और वडनगर नामक दो मित्र जातियों ने उसकी मदद की थी। इस परंपरा में नंदों की अतुल संपत्ति का एक उल्लेख मिलता है, जिससे ऐसा निष्कर्ष निकाला जा सकता है तमिल लेखक मगध के मौर्यों का विवरण दे रहे हैं, जो नंदों के उत्तराधिकारी थे। अब देखिएगा, ये तो थी चंद्रगुप्त मौर्य की उपलब्धियाँ। अब आता है चंद्रगुप्त मौर्य का साम्राज्य विस्तार। तो चंद्रगुप्त मौर्य का साम्राज्य संपूर्ण भारत में फैल गया था। प्लूटार्क ने लिखा है कि उसने छह लाख की सेना लेकर संपूर्ण भारत को रौंद डाला और उस पर अपना अधिकार कर लिया। जस्टिस के विवरण के अनुसार संपूर्ण भारत उसके अधिकार में था। मगध साम्राज्य के उत्कर्ष की जो परंपरा बिंबिसार के समय से प्रारंभ हुई थी, चंद्रगुप्त के समय में पराकाष्ठा पर पहुँच गई। उसका विशाल साम्राज्य उत्तर पश्चिम में ईरान की सीमा से लेकर दक्षिण में वर्तमान उत्तरी कर्नाटक तक विस्तृत था। पूर्वी भाग में मगध से लेकर पश्चिम में सौराष्ट्र तथा सोपारा तक का संपूर्ण प्रदेश उसके साम्राज्य के अधीन था। स्मिथ के अनुसार हिंदुकुश पर्वत भारत की वैज्ञानिक सीमा थी।
यूनानी लेखक इसे पेरोपेनिसस अथवा इंडियन काकेशन कहते थे। यही चंद्रगुप्त के साम्राज्य की सीमा थी। चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस को हराकर भारत की उस वैज्ञानिक सीमा पर अधिकार कर लिया था, जिसे प्राप्त करने के लिए मुगल तथा अंग्रेज़ शासक व्यर्थ का प्रयास करते रहे। पाटलिपुत्र इस विशाल साम्राज्य की राजधानी थी। तो इस वीडियो में हमने चंद्रगुप्त मौर्य की उपलब्धियों और उसके साम्राज्य विस्तार के बारे में पढ़ा। आगे के वीडियोस भी आपको चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में बची हुई और इन्फॉर्मेशन प्रदान करेंगे। आप हमारे YouTube channel IndiaOldDays को लाइक, सब्सक्राइब करें ताकि आपको और भी इन्फॉर्मेशन मिल सके। धन्यवाद।